हेलो एवर्वान फरीदा दिसाइड आज हम बहुत ही आसान तरीके से स्मूग की आय कैसे बनाते हैं उसको सीखते हैं हमारी मेकप डमी है मैंने पहले से अब्रो बना लिए हैं और हम इस पे मैंने कंसीलर भी लगा लिया है और फिर भी आपको एक बार थोड़ा सा दिखा दूगी यह हमारा कंसीलर पैलेट है इस तरह मैंने अच्छे से कंसीलर को लगा दिया यह मेरा स्मॉल आइशाड़ो करेंगे थोड़ा सा और लेंगे ताकि हम इसका डार्क बना सके अब इससे थोड़ा सा डाक शेड लेंगे मेडियम के लिए यहां पे एक जम उपर वाले से नीचे लाइट कलर के शेड के नीचे अपलाई करेंगे अब हम लेंगे थोड़ा सा ब्राउन एंड थोड़ा सा ब्लैक कलर को मिक्स करके आई लीड पे अब लाइट लेंगे राउंड राउंड के मोशिंस में हम इस तरच से इसको अबलाई कर देंगे इसके लिए हम क्या करेंगे थोड़ा सा लाइट कलर लेंगे जो हमने पहले मीडियम में लगा था उसी को लेके हम ऐसे राउंड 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 करके अच्छे से मर्ज कर देंगे यह हमारी बहुत ही सिंपल स्मोकी आई बनके रेडी हो चुकी है अगर आपको इस पर कोई भी शिमर लगाना है तो उसको आप पिक कर सकते हैं इसको बोलते हैं शिमर्स यह देखो मैं ब्लैक पे यही कलर लगा रही हूं बहुत ही अच्छा निखार के आएगा इस तरह बहुत जादा नहीं लगाना चाहिए और थोड़ा ले लेते हैं इसको ग्रैबिंग मोशन पे लगाना है आप अगर नाइट टाइम में पार्टी के लिए जा रहे हो तो आप इस तरह के शिमर्स भी अबलाई कर सकते हो हो इसमें से अब हम इस ब्लाक कलर पर यह जा रोगा सकते तो यह लगा शक्ति को फिर डा तो अच्छा नियक्या तो हम इसलिए इसको और थोड़ा इसको और थोड़ा इसको तीनों को मिक्स करके अपलाई करेंगे आप देख सकते हो हमारी कितनी प्यारी स्मोकी आई बनके रेडी हो चुकी है मैं इसके लाशेस लगा के आपको फाइनल लूक एक बार दिखाएंगे अब हम आई लाइनर लगाएंगे मेरे पास गर में लाकमी का पड़ा हुआ था हम इसी से करके दिखाएंगे आज हम आई शाड़ो लगाने का बहुत ही असान तरीका सिखेंगे इसा कोई भी आप आप आइब्रो फिलिंग ब्रश ले लें यह स्विस ब्यूटी का है उससे आई शाड़ो पैलेट से आप डार्क कलर को पिक करें इसपे आपको जहांसे आई लैनर से यह वहां पे लगाएं देखो और इस तरह से गली के से ड्राप करते हुए अब ले जाएं इसको इस तरह हुआंए इसे क्या होता है आपका आई में कब मैसी भी नहीं होगा और पौडर है इस वज़े से आसानी से हट भी जाएगा अब हम इसको आई लैनर से फिल देगा हमने जहां पे आई शाड़ो से लाइन रखा था मैं उसी लाइन पे ऐसे कवर करते आ रही हूं और बीच में मैं यहां पे एक छोटा सा डॉट रखके यहां से मैं इसको इसको इस पे आड़ कर दूँगे इस तरह तो यहां से इसको मैं इस तरह आड़ कर दूँगे है ना बहुती सिंपल आसान करीक एक्सेस हो तो आप ऐसे कंसीलर ब्रिश को लेके इसको यहां से आप अपना लाइन बना सकते हो देखो हमारा विंग लाइनर कितना असानी से और परफेक्ट तरीके से बन चुका है यह हमारा स्मूकिया है विताउट शिमर और ग्लिटर और यह हमारा हलका सा शिमर और ग्लिटर आप अपने उपर कौन सा आई मेकप करना पसंद करोगे प्लीज कॉमेंट करके बताएए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल ट्रीज सब्सक्राइब मैं चैनल